हेलो दोस्तों, मैं, मेरा नाम सीमा देवी है। मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ कि आपने मेरी जो दो स्टोरी थी उनको बहुत प्यार दिया। और आज की जो मैं स्टोरी सुना रही हूँ, आज ये स्टोरी मेरे चाचा जी ने सुनाई थी, जाने कि सगे चाचा जी नहीं थे तो दूर के चाचा जी थे, उन्होंने एक कहानी सुनाई थी। बचपन में हम उनसे कहानी सुने थे। एक कहानी थी कि आत्मा भूत से मजाक। उन्होंने जाने अनजाने में भूत से मजाक कर लिया था, उनको कितना भुगतना पड़ा उसी के बारे में हमें कहानी सुना रहे हैं। तो क्या हुआ कि हमारे जो चाचा जी थे वो हलवाई का काम करते थे, जगह जगह बनाना, खाना बनाने के लिए जाते हो जाते थे। और उसके बाद यही सब काम था। और उसके बाद वो मंडी में भी काम करते थे, मंडी में सब्जी खरीद के लेके आनी बेचनी, वो सब काम करते थे। हमारे जो चाचा जी थे कि उनके पापा एक्सपायर हो गए, उनके जब पापा एक्सपायर हो गए तो जानते हैं कि हिंदू हम, हम लोगों में वहाँ पंजाबियों में जलाया जाता है, तो उनको शमशान घाट में जलाया गया। तो वहाँ पे हमारा जो मरने के बाद जो क्रियाक्रम होता है वो सोलह दिन का होता है। जो ये मेरे चाचा जी हैं, आप पता करेंगे ऊना हिमाचल प्रदेश में डिस्ट्रिक्ट ऊना है, और ऊना से कम से कम छः किलोमीटर रैंसरी गांव है, उसको प्राड़ा देवी भी बोलते हैं, यानी कि एक माता का नाम है, उनको वो भी बोला जाता है। तो वहीं पे मेरे चाचा जी का घर है, उनके बगल में ही है। तो यही कहानी चाचा जी ने हमें सुनाई थी। उनके जब पापा एक्सपायर हो गए तो उनके घर में वही सोलह दिन का कर्मकांड चल रहा था। तो क्या हुआ, मेरे चाचा जी जा रहे थे वहाँ पे, जब जहाँ पे उनके पापा को जलाया गया था, तो उधर से एक दिन जा रहे थे, पाँच छः दिन हुए थे, क्योंकि वहाँ पे अस्थियाँ करना, फिर वहाँ पे क्या जल देना, कुछ बहुत कर्म कांड होते हैं, तो वहाँ पे गए। तो क्या हुआ, वो चना लिए थे, हरा चना। तो उन्होंने मजाक में ले लिया कि उनको लगा कि उनके पापा उनके पापा जब मर गए तो उन्होंने सोचा कि मैं अपने पापा को चना खिला दूँ, हैं। तो उन्होंने क्या किया, जहाँ पे उनको जलाया गया था, अपने बाप को, पापा को बोले कि लो लो पापा, यानी कि हमारे पंजाबी में पापा को मतलब पापा जी बोलते हैं, तो बोले पापा जी ये लीजिए तुसी चना, ये चना तुसी खा लो। तो वहीं पे वो हरा चना है उसको रख के आ गए थे। जब वो रख के आ गई तो वो तो आत्मा थी, उनके पीछे पीछे चलने लगी और उनके पीछे पीछे चलने लगी। तो रात में जब वो सोए थे उनको परेशान करना शुरू कर दिया, उठ के हंसने लगे, बैठने लगे, खाने लगे। तो फिर रात में बोलते कि खाना लेके आओ, चना लेके आओ, और खाना है, इस घर से कहीं नहीं जाना है, और सब बात है। तो उन्होंने मजाक में बोल दिया कि चलो पापा जी चना खा लो और चलो, यानी कि पापा जी को, यानी कि उनको चना तो खिला दिया और साथ ही में उस आत्मा को भी साथ ले आए। उसके बाद वो आत्मा ने इतना परेशान किया चाचा जी को, सब लोग परेशान हो गए, वो अकेले भाग जाते थे रात में कहीं, उनका हंसना करना सब। तो फिर एक ओझा थे, उनको बुलाया गया। ओझा जी को जब बुलाया गया तो उन्होंने बोला कि जो भूतों से भी कोई मज़ाक किया जाता है कि जब आदमी मर जाता है तो उस व्यक्ति से कोई आपका रिश्ता नहीं रहता, क्योंकि जब वो व्यक्ति मर गया तो आपका रिश्ता ख़त्म हो चुका, और तुम क्या मरे हुए आदमी को चना खिला रहे हो, मज़ाक कर रहे हो? तो उनको इतना किए, फिर उन्हें झाड़ा, जो हमारे उधर झाड़ फूँक की जाती है, उनके ऊपर झाड़ फूकी, उसके बाद मेरे चाचा जी फिर ठीक हुए। तो एक एक कहानी थी और एक कहानी मेरे चाचा जी ने सुनाई थी, जिनको भूत ने पकड़ा था, एक कहानी उन्होंने भी सुनाई थी, आग बांधने की कहानी। क्या हुआ था, मेरे चाचा जी हलवाई का जब काम कर रहे थे तो एक व्यक्ति ने पहले सट्टा किसी और को दिया था, यानी कि खाना बनाने के लिए किसी और को कहा गया था। तो व्यक्ति पैसा ज़्यादा मांग रहा था। ऐसा भी होता है कि जो व्यक्ति कम पैसा माँगता तो आदमी सोचता है किसी से काम करवा लिया जाए। तो उन्होंने पहले किसी दूसरे को खाना बनाने को वाले को किया था, तो व्यक्ति ज़्यादा पैसा मांग रहा था। तो उसके बाद मेरे चाचा जी से बात की, तो मेरे चाचा जी क्या करते थे, दो तीन काम करते थे। तो ये जो खाना बनाने वाला काम होता था उनका एक्स्ट्रा काम होता था। तो उन्होंने बोला ठीक है, मैं खाना बना दूँगा तो कम पैसे पे बनाऊँगा। तो ठीक, तो वहाँ पे हमारे उधर हिमाचल और पंजाब में शादियों में दाल चावल बनते हैं और कढ़ी बनती है, यानी कि चने की दाल और उड़द की दाल शादियों में। और पिछले ज़माने में बैठ के खाना खिलाया जाता था, सीधा लगता था। और क्या होता था हमारे वहाँ पे हिमाचल और पंजाब में कि गाँव खाना खाते भी थे और लेके भी जाते थे खाना, यानी कि खिलाया भी जाता था खाना और घर में बाँध के लेके जाने को दिया जाता था। तो उसको बोला जाता चूल्हा नोता, चूल्हा नोता बोला जाता था कि उस दिन गाँव में अगर शादी होती थी तो किसी के घर में चूल्हा नहीं जलता था। ये उस समय की बात है, अब तो ज़माना बदल गया है, अब तो शादियाँ भी होटल में होती हैं, यानी कि अब तो प्रेम मोहब्बत भी नहीं रहा पहले के जैसे। पहले तो सब लोग एक लोगों दूसरे के घर से खटिया मांग के लेके आते थे, बिस्तर मांग के लेके आते थे, नाम लिखा जाता था, पर अब सब चीज़ बदल चुकी है। तो मेरे चाचा जी वहाँ पे खाना बनाने के लिए चले गए, कम रे कम उस पे रेट पे उन्होंने कर दिया। तो क्या हुआ, वो व्यक्ति भी वहाँ गया था। तो मेरे चाचा जी ने यानी कि लकड़ी और ईंटा का जो चूल्हा होता है उसी से खाना बनाया जाता था वहाँ पे। और एक गैस का सिस्टम नहीं था कि जैसे अब गैस है तो पुराने ज़माने में सब लोग जानते हैं कि ईंटें रखी जाती थी, छः छः ईंटें रख के वही चूल्हा बना के, दो तीन चूल्हा बना के उसी के ऊपर बड़ी बड़ी कढ़ाई रख के जब होना रख के उसी में खाना बनाया जाता था। चाचा जी ने आग जला दी और दाल दाल और चावल उबलने रख दिए, यानी कि चावलों का पानी निसाया जाता था कपड़े में डाल के, और फिर उसको एक खटिया बिछाई जाती थी और चद्दर उस पर रखी जाती थी, चावल का पानी, चावल को उबाल के उसमें फेंक दिया जाता था। तो क्या हो गया, आग जला दी गई, एक घंटा हो गया, दो घंटा हो गया, ना दाल पक रही ना चावल पक रहा, और आदमी हाँ, और देखने में लग रहा आग खूब जल रही है और आग की लपटें खूब जल रही थी, पर खाना पक ही नहीं रहा था। और यानी कि दो बजे तक हमारे उस समय खाना खिलाया जाता था कि गाँव वाले दो बजे तक खाना भी खाते थे और घर को लेके भी जाते थे बाँध के, पोटली बाँध के। तो क्या होता था कि जब खाना बाँध के कैसे लेके जाते, कपड़ा लेके जाते थे, थालियाँ नहीं चलती थी, कपड़ा लेके जाते थे, उसी में चावल बाँध लेते थे, घर को लेके आ जाते थे और खाते भी थे वहाँ पे। वो पतड़े, वो लोग जिनके घर में शादी होती थी पतड़े देते थे।
तो जब दाल चावल पक ही नहीं रहे, पक ही नहीं रहे तो मेरे चाचा जी बहुत परेशान हो गए। बता रहे थे कि वो इतना परेशान हो गए, बोल रहे कि इतना तेज़ आग की लपटें चले रहे, दाल और चावल बन ही रहे। और उस आदमी ने क्या किया था, जो पहला जिसको हलवाई बनाया था, उसने आग बाँध दी। और आग बाँध दी तो आग में खाना नहीं पक रहा, परेशान, मेरे चाचा जी परेशान हो गए, पसीना छूट गया, तो अब क्या होगा क्या होगा। तो जाने कि एक उन्हीं की पहचान के एक नाना जी थे, वहीं शादी में आए थे, तो भी ओझा थे। तो उनके, उनको देखा घबराए हुए, उनके पास आ गए कि शांति क्या हो गया, तो काहे क्यों इतना परेशान है। यानी कि हिमा, उधर पंजाब और हिमाचल की भाषा में थोड़ा अंतर है, यूपी की भाषा थे। तो बोला शांति क्या हो गया, तो बोला कि क्या हुआ, देखिए मैंने दाल चावल बनने को रखे हैं और मेरे चा, दाल चावल बन ही नहीं रहे हैं, बताइए लोगों का आने का टाइम हो जाएगा, खाने का टाइम हो जाएगा, तो कैसे होगा बताइए। तो उन्होंने अपने मंत्र से देखा कि आग बांधी हुई है, बोलता बेटा रात हो जाएगी, तेरा खाना नहीं बनेगा और बेइज्जती करवाने के लिए तैयार रहना। तो चाचा जी का पसीना छूट गया, बोलते क्या मतलब, बोलता ये आग बांधी हुई है, तू खाना बनाता पक जाएगा पर खाना नहीं पकेगा। तो बोलते अब क्या करें। तो उन्होंने क्या किया, उड़द, काले उड़द होते हैं, तो यूपी में शायद काले उड़द हम नहीं देखे हैं, हमारे उधर हिमाचल और पंजाब में साबुत काले उड़द होते हैं। तो उन्होंने चार काले उड़द दे दिए उनको और मंत्र करके उनको बोला कि इसको एक छोटे सी भगोना लेके, यानी कि भगोना लेके उसमें चा काले उड़द को डाल दो और इसको उबलना रख दो। उस उस पे ना उन्होंने मंत्र पढ़ दिया था, वो जो उड़द दिए थे उसमें मंत्र पढ़ दिया उन्होंने। तो क्या हुआ कि जैसे जैसे पानी खोलने लगा, उड़द गर्म होने लगे। तो उन्होंने बोल दिया था ओझा ने कि जब ये उड़द गर्म होने शुरू हो जाएंगे, जिसने भी जादू टूना किया है, जो आग बांधी है, उसके पेट में दर्द होना शुरू हो जाएगा और अगर ये उड़द फट गए तो आदमी ख़त्म हो जाएगा। तो जैसे जैसे उड़द पकने लगे तो वो आदमी जिसने आग बांधी थी वो छटपटाने लगा, क्योंकि वो भी चेला था, जान गया, बहुत परेशान हुआ। और इसमें होता है कि जो ये आग खुलवाने का जो मंत्र है उनको पता था, पर वो जो बांधा होता है आग वही खोल सकता है। तो उन्होंने क्या किया कि जब उनके पेट में दर्द होने लगी तो मेरे चाचा जी से फिर माफ़ी मांगी, बोलता कि ये जो तुम कर रहे हो, पानी गर्म करना जो भी कर रहे हो, मेरी आंतरियाँ निकल के बाहर आ जाएगी, मैं तुमसे माफ़ी मांगता हूँ कि ये सब मैंने ही किया था कि तुम्हें नीचा दिखाने के लिए, और मुझे माफ़ करिए। तो उन्होंने आँख खोली, उसके बाद खाना बना और उनसे माफ़ी मांगी। तो एक कहानी हमारे चाचा चाचा जी ने दोनों दिखा सुनाई थी कहानी। जिन्होंने कहानी सुनाई है उनका घर ऊना हिमाचल प्रदेश में है, रैंसरी गांव है, उसको प्राढ़ा देवी बोला जाता है, ऊना डिस्ट्रिक्ट से कम से कम चार किलोमीटर है। वो अभी भी भाई उनसे भेंट हुई थी इस बार जब हम गांव गए थे। तो हम तो ऐसे यूपी उत्तर प्रदेश बनारस चंदौली में रहते हैं, तो कभी कभार अपने गांव जब जाते हैं तो सब बातें सुनने मिलती हैं और याद आ जाती हैं। तो अब आपसे सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे कहानी को सुनिएगा, लाइक करिएगा और फॉलो करिएगा और सब्सक्राइब मेरे चैनल को प्लीज़ करिएगा।